नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों आप सभी को बता दें कि अब आप छाती फुलाकर हर जगह घूमोगे, यह दुनिया झुककर आपको सलाम करेगी। जी हाँ दोस्तों, हर जगह आपके ही नाम का ढिंढोरा होने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, हम आप सभी को बता दें कि आने वाले पाँच से दस दिनों का समय आप सभी के जीवन काल के लिए कोई मामूली समय नहीं है। दोस्तों ये आपके जीवन को, आपके भाग्य को बदलने वाले समय होने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, और ऐसे समय सभी के नसीब में, सभी के किस्मत में नहीं आते हैं। जी हाँ दोस्तों, ध्यान से सुनिएगा कि ऐसा महत्वपूर्ण समय, ऐसे महत्वपूर्ण ग्रहों की स्थिति हर किसी के जीवन काल में नहीं आती है। जी हाँ दोस्तों, जो लोग अच्छे कर्म करते हैं, जो लोग भगवान के प्रति विश्वास करते हैं, दोस्तों भगवान उन्हीं के इतने अच्छे मौके देते हैं। जी हाँ दोस्तों, और अब आपको बता दें कि यह समय आपको तीन बड़े गलती भूल कर भी नहीं करना है। जी हाँ दोस्तों, आप जाने अनजाने में आपसे यह गलती हो ही जाती है। जी हाँ दोस्तों, हम आप सभी को बता दें कि अगर आप यह गलती को रोक लेंगे तो दोस्तों आपके जीवन काल में कोई भी गलती होगी ही नहीं और कोई भी परेशानी आपके जीवन काल में आएगी ही नहीं। जी हाँ दोस्तों, तो दोस्तों आज इस वीडियो को भूलकर भी मिस न करें और दोस्तों इन्हें शुरू से लेकर अंत तक बिल्कुल ही ध्यान से सुनिएगा। जी हाँ दोस्तों, हम आप सभी को बता दें कि दोस्तों आने वाले पाँच से दस दिनों के अंदर आप अपने जीवन काल को अपने हाथों से लिख सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, हम आप सभी को बता दें कि यह समय शुक्र ग्रह का जो संचार है आपकी राशि से लाभ भाव में है और चंद्रमा का जो दृष्टि है ढाई दिनों में बदलने वाले हैं, जो कि दोस्तों आपके जीवन काल में आने वाले समय लाभ की स्थिति में आने वाले हैं। और दोस्तों सूर्य और बुध पहले से ही आपके लिए बहुत ही लाभ की स्थिति बना चुके हैं। साथ ही साथ दोस्तों हम आपको बता दें कि भगवान शनिदेव भी आपकी राशि में उच्च स्थान में बैठे हैं, जो कि दोस्तों आने वाले पाँच से दस दिनों तक ऊपर से ही भगवान शनिदेव का कृपा आपके पूरे जिंदगी पर रहने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि जहां गुरु और शुक्र शनि का कृपा दृष्टि आपके जीवन काल में बन रही है, तो दोस्तों ऐसे में राजयोग का नहीं बल्कि दोस्तों महाभाग्यशाली योग का निर्माण हो गया है, जो कि दोस्तों आप सभी के जीवन काल को बिल्कुल ही बदलने वाले साबित होंगे। जी हाँ दोस्तों, और ऐसे महत्वपूर्ण मौके हर किसी के जीवन काल में नहीं आते हैं, इसलिए दोस्तों आज की इस वीडियो को आप बिल्कुल ही ध्यान से सुनिएगा और जो गलती हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं दोस्तों आप इन्हें भूलकर भी मत कीजिएगा। जी हाँ दोस्तों, तो आइए दोस्तों बात करते हैं। सर्वप्रथम दोस्तों जो भी भगवान शनिदेव और माँ लक्ष्मी की प्रेम भक्त हैं दोस्तों वीडियो को एक प्यारा सा लाइक अवश्य कर दें और इनके लिए कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से जय माँ लक्ष्मी जय शनिदेव जरूर लिखें, जिससे कि दोस्तों शनिदेव और माँ लक्ष्मी जी के आशीर्वाद आप सभी को प्राप्त होता रहेगा।
जी हाँ दोस्तों, तो आइए दोस्तों इसी के साथ बात करते हैं। दोस्तों जान लेते हैं कि यह समय आपको कौन-कौन से बड़ी गलती नहीं करनी है। दोस्तों सबसे पहले जो सावधानी आपके जीवन काल में है यह है कि दोस्तों आने वाले 5 से 10 दिनों के अंदर आपके जीवन काल में जो भी महत्वपूर्ण घटनाएं होने वाले हैं, जो भी बड़ी सफलताएं आपको मिलने वाले हैं, चाहे दोस्तों कोई भी सफलता मिली हो, दोस्तों किसी को भी आपको छोटा नहीं समझना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि दोस्तों भगवान शनिदेव और माँ लक्ष्मी की कृपा दृष्टि आपके ऊपर है। तो दोस्तों आपको यह समय जो भी मौके मिलने वाले हैं, जो भी लाभ मिलने वाले हैं दोस्तों, उनमें आपको सबसे ज्यादा श्रद्धा और प्रसन्नता दिखानी होगी। जी हाँ दोस्तों, यह भगवान शनिदेव और माँ लक्ष्मी की सबसे बड़ी परीक्षा है आपके जीवन काल में। तो दोस्तों भगवान शनिदेव और माँ लक्ष्मी की दिया हुआ कोई भी चीज अगर आपको यह समय मिले, कोई भी सफलता हो या फिर पनौती हो या फिर कोई भी मान सम्मान हो, जो कि दोस्तों उन लोगों के द्वारा मिले या फिर आपके ही जीवन काल में ऐसी ही स्थितियां का निर्माण हो जाए जहां पर आपको लाभ हो, तो दोस्तों आपको अपने जीवन काल की सबसे बड़ी सफलता मानना है, सबसे बड़ी कामयाबी माननी है। जी हाँ दोस्तों, और दोस्तों आपको क्या करना है कि दोस्तों जब भी आपको कुछ कामयाबी मिल जाए तो दोस्तों इनका ढिंढोरा आपको कहीं पर भी नहीं पीटना है। जी हाँ दोस्तों, यह आपकी जीवन काल की सबसे बड़ी गलती हो जाएगी। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि दोस्तों अक्सर आप लोग जानते हैं कि जब भी आपके जीवन काल में खुशियाँ आती है, कोई तरक्की करने का समय आते हैं, जब भी आपके जीवन काल में अच्छे परिस्थितियां का निर्माण हो जाए तो दोस्तों अगल बगल या फिर कुछ ऐसे आपके ही अपने ही लोग आपसे जलन की भावना से बहुत ही उथल पुथल करने लगते हैं। वह चाहते हैं कि कब आपके जीवन काल में अब दुख आ जाए और कब आपके जीवन काल से यह खुशखबरी छीन जाए। तो दोस्तों ऐसे ही बड़ी गलती आपको नहीं करना है, क्योंकि दोस्तों अचानक ही आपके जीवन काल में ये खुशखबरियां संकट में बदल सकती है। क्योंकि दोस्तों आपको बता दें कि जो आपके शत्रु होते हैं, जो भी दुश्मन होते हैं, हमारे ग्रहों के लिए राहु केतु के समान होते हैं, यह विपरीत ग्रहों की तरह होते हैं। तो दोस्तों कभी भी इनसे दोस्ती नहीं करनी है। जी हाँ दोस्तों, तो दोस्तों भूल कर भी आपको इन बातों को ध्यान रखना है कि आपको इन्हें लालच बिल्कुल भी नहीं देना है कि हमें यह सफलता मिल गई है, हमारा यह कार्य बन गया है। जी हाँ दोस्तों,
इनके साथ साथ आपको बताने वाले हैं कि इन दिनों में आपको कौन कौन से क्षेत्रों से लेकर सावधान रहने होंगे, कौन कौन से कार्य आपके लिए भाग्यशाली होंगे, आपके घर के माहौल में, पारिवारिक जीवन में प्रत्येक क्षेत्र में कौन कौन से बड़े बदलाव होंगे, कौन कौन से बड़े चमत्कार होने वाले हैं, तो अंत तक देखिएगा। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं कि आपके आने वाले इन दिनों में आपके जीवन कैसे बदलने वाले हैं, आप कैसे दिन ब दिन तरक्की करने वाले हैं।
दोस्तों, आप सभी के जीवन के सबसे बड़ी कामयाबी इन दिनों में होने वाले हैं, परंतु दोस्तों यह समय आपका कर्तव्य यही है कि यह समय जो भगवान की कृपा से मिले हैं इसका आप सही से इस्तेमाल करें और कौन से समय में आपको कौन सा कार्य करने हैं ताकि दोस्तों आप दिन दोगुनी और रात चौगुनी कर पाएँ। दोस्तों, आप पिछले कुछ समय से जिस सुकून की तलाश में थे आज उसे कर ही लेंगे। लोगों के साथ आपका मधुर और सौहार्दात्मक व्यवहार आपकी छवि को और अधिक निखारेगा। कुछ नई योजना भी बनेगी और इन्हें कार्य रूप देने के लिए अनुभवी लोगों का सहयोग भी रहेगा। किसी ऐसे व्यक्ति से मुलाकात हो सकती है जो कि आपके लिए फायदेमंद भी साबित होंगे। कुछ नए विषयों पर जानकारियां हासिल भी होगी जो आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट साबित होंगे। आज किसी प्रिय संबंधी अथवा मित्र से मुलाकात होगी तथा आपसी विचारों के आदान प्रदान से कई हल भी मिलेंगे। दिन की शुरुआत में ही अपने खास कार्यों को पूरा करने की कोशिश करें। किसी बाहरी सदस्य से आपकी मनपसंद उपहार मिल सकता है। अनुभवी लोगों के सानिध्य और मार्गदर्शन मिलेगा। कोई बहुत बड़ी दुविधा दूर होने से मानसिक सुकून रहेगा। किसी पूरी योजना को क्रियान्वित करने के लिए सही समय है। घर के बड़े बुजुर्गों के आशीर्वाद और सहयोग से घर में सुकून भरा माहौल रहेगा। दोस्तों, जमीन जायदाद संबंधित कोई कार्य अटका हुआ है तो आज उस पर पुनः काम शुरू हो सकता है। अपनी हिम्मत और विल पावर से कई भी मुश्किलें कार्य को हल करने की क्षमता रखेंगे। आज किसी मीडिया अथवा संपर्क सूत्रों द्वारा कुछ ऐसी जानकारियां मिलेगी जिससे आपके काम आसान हो जाएंगे। महिलाएं अपने घरेलू तथा व्यावसायिक कार्यों को सहजता और सरलता से पूरा कर लेंगे। अपने व्यक्तिगत कार्यों पर भी उनका फोकस रहेगा। संतान की पढ़ाई अथवा कैरियर संबंधित उचित परिणाम मिलने से घर में उत्साह भरा माहौल रहेगा। प्राथमिक तथा धार्मिक गतिविधियों में कुछ समय जरूर बिताएं। किसी भी काम को करने से पहले दूसरों की अपेक्षा अपने मन की आवाज़ सुनें। आपकी अंतरात्मा आपको उचित रास्ते में बढ़ने की प्रेरणा देगी। युवाओं को अपने करियर संबंधित खुशखबरी मिलने की संभावना है। दोस्तों, भगवान की कृपा से इस समय गृह स्थिति बहुत ही सकारात्मक बनी हुई है, परंतु इसका उचित सदुपयोग करना आपकी कार्य क्षमता पर निर्भर करता है। काफी समय से रुके हुए पारिवारिक कार्यों को निपटाने का उत्तम समय है। आप प्रयास रहें, आपको अवश्य सफलता मिलेंगे। दोस्तों, इनके साथ साथ आपको इन दिनों में कुछ सावधानियां भी रखने की जरूरत है, तभी आप अपने आत्मविश्वास को आगे बढ़ा पाएंगे। यह समय बहुत ही मेहनत करने का है। दोस्तों के साथ व्यर्थ की गतिविधियों में अपना समय नष्ट न करें। अपने कार्यों को ही प्राथमिकता दें, इसी में आपकी कार्य सुगमता से पूरे होते जाएंगे। यह भी ध्यान रखने की जरूरत है कि जल्दबाजी में लिया गया कोई फैसला गलत भी हो सकता है, इसलिए बहुत ही सावधानी और सहायता रखने की जरूरत है।
आप अपने व्यक्तिगत कार्य को नजरअंदाज करके दूसरों के सहयोग में समय लगा सकते हैं, जिससे आपके ही काम अधूरे रह जाएंगे। थोड़ा स्वार्थी भी बना रहना जरूरी है। आपका कोई व्यावसायिक सपना साकार होने वाला है। जल्दी ही कोई उपलब्धि हासिल होगी। अपने अथक प्रयास और योग्यता द्वारा अपने कार्य को उचित तरीके से कर पाएंगे। कमीशन तथा बीमा संबंधित कार्यों में भी उम्मीद से ज्यादा सफलता मिलने के योग हैं। परंतु साझेदारी से संबंधित व्यवसाय में अधिकतर निर्णय आपको ही लेने पड़ेंगे, जो कि उचित भी रहेंगे। सरकारी कार्यालय में पब्लिक के साथ किसी स्थिति में भी ना उलझें और ना आपके लिए मुसीबत खड़ी हो सकती है। दोस्तों, आपके वहीं बात कर लेते हैं लव लाइफ की। अविवाहित व्यक्तियों की विवाह संबंधित अच्छा रिश्ता आने की संभावना है। पारिवारिक सदस्यों के बीच बेहतरीन सामंजस्य रहेगा। परिवार में सुख शांतिपूर्ण माहौल रहेगा। लव पार्टनर की आपके प्रति सहयोग और सम्मान की भावना रहेगी। दोस्तों, आपके स्वास्थ्य के बारे में बात करें तो अत्यधिक काम की वजह से पैरों में दर्द व सूजन जैसी समस्या रहेगी। समय समय पर आराम भी लेना अति आवश्यक है। हल्की फुल्की खांसी, जुकाम व बुखार जैसी स्थिति रह सकती है। लापरवाही न करें तथा उचित इलाज लें। स्वास्थ्य ठीक रहेगा। कभी-कभी आप अपने आत्मविश्वास व मनोबल में कमी महसूस कर सकते हैं। तो दोस्तों, आप बात करें आपके उपाय के बारे में।
दोस्तों, आपके घर में धन से संबंधित कोई परेशानी चल रहा है तो दोस्तों भगवान गणेश का पूजन करें। बुधवार के दिन भगवान गणेश को मोदक या लड्डुओं का भोग लगाएं और अथर्वशीर्ष का पाठ करें। इसके बाद मां लक्ष्मी का विधि विधान से पूजन कर उन्हें गुलाब की माला चढ़ाएं और खीर का भोग लगाएं एवं उनसे अपने कल्याण के लिए प्रार्थना करें। आपकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण हो जाएंगे।
दोस्तों, आप बात करें तो आपका भाग्यशाली रंग और भाग्यशाली अंक क्या है। दोस्तों, आपका भाग्यशाली रंग ऑरेंज है और भाग्यशाली अंक छह है।
दोस्तों, मां लक्ष्मी और शनिदेव का आशीर्वाद आप सभी को प्राप्त हो। सच्चे दिल से कमेंट बॉक्स में जय मां लक्ष्मी, जय शनिदेव जरूर लिखें और वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। धन्यवाद।